xmstudy में आप लोगों का फिर से स्वागत है। आज हम लोग lrc clerk 2023 का प्रैक्टिस सेट 4 करने जा रहे हैं। जो भी बच्चे अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किए हैं, सबसे पहले आप लोग Subscribe कर लीजिए। जैसे ही मैं अपना वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। और जो भी बच्चे अभी तक इससे पहले वाला प्रैक्टिस सेट नहीं देखे, 1 2 3, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर 1 है प्रस्तावना, मूल अधिकार, मूल कर्तव्य, नीति निर्देशक तत्व। मैं आप लोगों को 5 सेकंड दूंगा और आप लोग भी क्या कीजिए, मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए, जिससे ये होगा कि आप लोगों को पता चलेगा कि आप लोग का कितना क्वेश्चन सही हो रहा है। तो याद रखिएगा, संविधान की आत्मा प्रस्तावना को किसके प्रस्तावना को कहते हैं। एक, एक पॉइंट्स आप लोग और याद रखिएगा, जिससे मैं कुछ कुछ पॉइंट्स आप लोग को बताऊंगा, वो पॉइंट्स लिख-, लिखूंगा तो नहीं, बट आप लोग याद रखिएगा। क्या है कि एक पॉइंट्स है कि इसी क्वेश्चन के लिए कि डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार अनुच्छेद 32, क्या अनुच्छेद 32 को संविधान का हृदय और आत्मा कहते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। क्या है, 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को जोखिम भरे <clears throat> काम पर न लगाना किस अधिकार के प्रति संरक्षण है? बताइए। 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को जोखिम भरे काम पर न लगाना किस अधिकार के प्रति संरक्षण है? शोषण के विरुद्ध, दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार, शिक्षा का अधिकार, रोजगार का अधिकार। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। याद रखना है कि शोषण के अधिकार क्या होता है, शोषण के अधिकार के तहत क्या होता है, 14 वर्ष से कम बच्चे को जोखिम भरे काम नहीं लगाने का अधिकार है, संरक्षण प्राप्त है। इसमें 2 पॉइंट्स याद रखिएगा। देखिए ये जो है, ये जो है ना अनुच्छेद किस में आता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये अनुच्छेद किस में आता है, चौदह, कितना ट्वेंटी फोर, चौ-, चौबीस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है। ये भी पॉइंट्स याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन क्या है, चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? बताइए। चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त द्वितीय, अशोक, बिंबिसार। तो याद रखिएगा ये चाणक्य जो था ना चंद्रगुप्त के प्रधानमंत्री थे। किसके थे? चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। क्या है, भारतीय बैडमिंटन संघ बीएआई के अध्यक्ष के रूप में किसे निर्विरोध निर्वाचित किया गया है? बताइए। भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे निर्विरोध निर्वाचित किया गया है? संजय मिश्रा, अरुण लखानी, अजय कुमार सिंघानिया, डॉक्टर हेमंत विश्व शर्मा।
तो याद रखिएगा डॉक्टर हेमंत विश्व शर्मा को बीएआई के अध्यक्ष के रूप में निर्विरोध निर्वाचित किया गया है। अगला क्वेश्चन क्या है, उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारण है। बताइए उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारण क्या है? सूचना का अभाव, वस्तुओं की सीमित आपूर्ति, उपभोक्ताओं की अज्ञानता, इसमें इनमें से सभी। तो याद रखिएगा कि उपभोक्ताओं के शोषण के प्रमुख कारण है सूचना के अभाव भी है, वस्तु के सीमित आपूर्ति भी है, उपभोक्ताओं की अज्ञानता भी है। तो कहने का मतलब इनमें से सभी टोटल क्या है आप लोग का सही जवाब ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलिए क्या है, किस महिला को भारतीय क्रांतिकारी की माता कहा जाता है? बताइए किस महिला को भारतीय क्रांतिकारियों की माता कहा जाता है? मैडम भीकाजी कामा, सरोजिनी नायडू, कस्तूरबा गांधी, महात्मा महारानी लक्ष्मीबाई। बताइए छः का क्या आंसर होगा? याद रखना है कि madam Bhikaji Cama, option number A इसका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, राज्यसभा के सभापति जो चेयरमैन होते हैं, बताइए राज्यसभा के चेयरमैन कौन होते हैं? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और लोकसभा अध्यक्ष। तो बताइए सेवन का सही जवाब क्या होगा? तो याद रखिएगा कि राज्यसभा के सभापति जो चेयरमैन होते हैं उपराष्ट्रपति होते हैं। एक पॉइंट्स और भी याद रखिएगा दोस्तों, जो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल जो होते हैं ना छः साल का होता है, और इसमें कितना होता है, जो भी राज्यसभा में दो सौ कितना दो सौ तैंतीस सदस्य जो होता है ना, अलग अलग राज्य के चुनाव करके आते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ? बताइए भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ? उन्नीस सौ इक्यासी में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे में। तो याद रखना है कि उन्नीस सौ तिरानवे में जो है ना मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम पारित हुआ है। और एक पॉइंट्स आप लोग याद रखिएगा, विश्व मानव अधिकार क्या है, विश्व मानवाधिकार दिवस जो होता है ना हम लोग दस दिसंबर, याद रखिएगा दस दिसंबर को मनाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्या है, करा आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता नहीं है। बताइए आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता नहीं है। प्रति व्यक्ति निम्न आय, उच्च मृत्यु दर, उच्च निरक्षरता, प्राथमिक क्षेत्र में निम्न श्रम अनुपात। बताइए आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता नहीं है।
तो याद रखिएगा प्राथमिक क्षेत्र में निम्न श्रम अनुपात। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर आरसीबी ने आईपीएल 2022 हेतु किसे अपना कप्तान बनाया है? बताइए आरसीबी के द्वारा 2022 में किसे कप्तान बनाया गया? AB de Villiers, Virat Kohli, Ravindra Jadeja, Faf du Plessis. इसका सही जवाब होगा Faf du Plessis, option number D. चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, निम्नलिखित में से किस शहर में 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक चौंसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है? जयपुर, देहरादून, भोपाल, हिसार। तो बताइए एलेवेंथ का सही जवाब क्या होगा? तो याद रखना है कि कहाँ पे मन किया गया है, भोपाल में। तो इसका सही जवाब होगा भोपाल, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन चलिए क्या है, भारत में काजू उत्पादन में मुख्य राज्य कौन सा है? बताना है कि भारत में काजू उत्पादन में मुख्य राज्य कौन सा है? केरल, तमिलनाडु, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। तो बताइए बारह का सही जवाब क्या होगा? याद रखना है कि केरल जो राज्य है ना, जहाँ पे सबसे ज़्यादा काजू का उत्पादन होता है भारत में। और दो तीन पॉइंट्स और भी याद रखिएगा, जैसे नारियल का उत्पादन केरल में ही सबसे ज़्यादा होता है, ये पॉइंट्स भी याद रखिएगा दोस्तों। तीन चार पॉइंट्स इसमें और याद रखिएगा, भारत में सब्जियों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम है। और एक पॉइंट्स और याद रखिए, भारत में चाय का सबसे अधिक उत्पादन असम में होता है। और भारत में रबर का उत्पादन सबसे अधिक केरल में होता है। कहने केरल में तीन चीज़ें हो गई, काजू, उसके बाद आप लोगों को नारियल, उसके बाद आप लोगों को रबड़। एक एक पॉइंट्स और याद रखिएगा दोस्तों, भारत में सर्वाधिक बॉक्साइट का उत्पादन उड़ीसा राज्य में होता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, कर हड़प्पा संस्कृति का एक अन्य नाम है। बताइए हड़प्पा संस्कृति का अलग एक नाम क्या सा है? लौह युगीन सभ्यता, ताम्रयुगीन सभ्यता, नव पाषाणकालीन सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता। तो तेरह का सही जवाब बताइए क्या होगा? तो याद रखना कि हड़प्पा संस्कृति का जो दूसरा नाम था ना, कांस्य युगीन सभ्यता था। इसका सही जवाब होगा कांस्य युगीन सभ्यता, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, बौद्ध कला का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? बताइए बौद्ध कला का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? कुशीनगर, अमरावती, कपिलवस्तु और श्रावस्ती। तो बताना है कि बौद्ध कला का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है। तो बताइए दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा? याद रखना कि अमरावती जो है ना, बौद्ध कला का सबसे प्रसिद्ध केंद्र है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं क्या है, महरौली अभिलेख से किस सम्राट के संबंध में जानकारी प्राप्त होती है? बताइए महरौली अभिलेख से किस सम्राट के संबंध में जानकारी प्राप्त होती है? समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त प्रथम। तो पंद्रह का सही जवाब बताइए क्या होगा दोस्तों? याद रखना है कि चंद्रगुप्त मौर्य द्वितीय जो है ना, उसमें महरौली अभिलेख के बारे में बताया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, वेदांत शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? बताइए, वेदांत शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? आरण्यकों के लिए, ब्राह्मण ग्रंथों के लिए, उपनिषदों के लिए और वेदों के लिए। तो बताइए सोलह का सही जवाब क्या होगा? याद रखना वेदांत शब्दों का प्रयोग उपनिषदों के लिए किया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? बताइए, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? आठ सितंबर को, पंद्रह सितंबर को, बारह सितंबर को और दस सितंबर को। तो याद रखिएगा दोस्तों, आठ सितंबर को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है। चलिए ना अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बताना कि चार कथन दिया गया, चारों कथन में से मेरा कौन सा कथन सही है। पहला है, कॉफ़ी की अपेक्षा चाय अधिक ऊंचाई पे उगाई जाती है। यहाँ हम लोग को सही बताना है। कॉफ़ी बहुत चाय कम ऊंचाई पर उगाई जाती है। ऊंचाई महत्व नहीं है, कॉफ़ी के लिए छाया का फैक्टर फैक्टर ऑफ शेड महत्वपूर्ण है। बात सही है, कॉफ़ी के लिए ऊंचाई मायने नहीं रखता, मेन होता है कि फैक्टर ऑफ शेड उस पर है कि नहीं, उस पर मायने रखता। क्या होगा इसका सही जवाब? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, गन्ना की फसल लगभग कितने समय में तैयार की जाती है? बताइए, गन्ना की फसल कितने समय में तैयार की जाती है? पाँच माह, तीन माह, सात माह और बारह माह। तो याद रखना है कि गन्ने की फसल जो होता है ना, बारह माह, मतलब कम से कम बारह माह लगेगा, तो उसमें बारह माह हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल रबी की नहीं है? बताना है कि निम्नलिखित में कौन सी फसल रबी की नहीं है। गेहूं, जौ, सरसों और मक्का। तो बीस का सही जवाब बताइए क्या होगा? तो याद रखना रबी फसल जो है ना मक्का नहीं है, जो खरीफ फसल में आता है। अगला क्वेश्चन क्या है, भारत का अंतिम राजपूत शासक कौन था? बताइए कि भारत का अंतिम राजपूत शासक कौन था? जयचंद्र, हर्षवर्धन, पृथ्वीराज चौहान थर्ड, सिद्धराज जयसिंह। तो ट्वेंटी वन का सही जवाब बताइए क्या होगा? तो याद रखना कि भारत के अंतिम राजपूत शासक जो था ना पृथ्वीराज चौहान तृतीय था। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसे शासक ने दसों को दासों को रख रखाव के लिए एक अलग विभाग की स्थापना की थी? बताना कि कौन से ऐसे शासक थे जिन्होंने दासों के रख रखाव के लिए एक अलग विभाग की स्थापना की थी? इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक, बलबन और इब्राहिम लोदी। तो ट्वेंटी टू का सही जवाब क्या होगा? तो याद रखना कि फिरोज शाह तुगलक ने दासों को रखरखाव के लिए एक अलग विभाग की स्थापना की थी। इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलिए क्या है, सहायक सिंधु को निम्नलिखित में से किस राज्य ने स्वीकार नहीं किया? बताइए, सहायक सिंधु को सिंधु को निम्नलिखित में से किस राज्य ने स्वीकार नहीं किया? मैसूर, अवध का नवाब, निजाम हैदराबाद और पेशावर। तो 23 का बताइए सही जवाब क्या होगा? तो याद रखना है कि सहायक सिंधु को जो है ना मैसूर राज्य ने स्वीकार नहीं किया, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, वह कौन सी घटना थी जिसके बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया? बताइए कौन सी ऐसी घटना थी जिसके बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया? तो याद रखिएगा, रोलेट कानून जो था वो पास होने के बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ क्या किया? सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, किस भारतीय महिला के नाम पर अमेरिका में एक अंतरिक्ष यान का नाम रखा गया है? बताइए कौन सी भारतीय महिला है जिनके नाम पे अमेरिका में एक अंतरिक्ष यान का नाम रखा गया है? कंगना रानावत, सुषमा स्वराज, कल्पना चावला और लता मंगेशकर। तो याद रखना है कि आप लोगों को इसका क्या सही जवाब होगा, कल्पना चावला, ऑप्शन नंबर इसका सी जवाब होगा। क्योंकि याद रखिएगा इसके नाम पे क्यों रखा गया है ये भी आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि कल्पना चावला था ना भारतीय <clears throat> महिला जो प्रथम यात्री थी। कौन थी? कल्पना चावला प्रथम भारतीय महिला जो अंतरिक्ष की यात्री की थी, इसलिए इन्हीं के नाम पे रखा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा? बताइए भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? भारतीय शासन अधिनियम 1935, ब्रिटिश संविधान, अमेरिका का संविधान, भारतीय शासन अधिनियम 1919। तो याद रखना कि भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत जो है ना भारतीय शासन अधिनियम 1935, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए अगला क्वेश्चन चलते क्या है, जलवायु परिवर्तन पर हाल ही में नासा के एक अध्ययन के अनुसार जलवायु परिवर्तन के कारण किस फसल में 17% की वृद्धि दर्ज की जाएगी 2030 तक? बताना है कि जलवायु परिवर्तन पर हाल ही में नासा के एक अध्ययन के अनुसार जलवायु परिवर्तन के कारण किस फसल में 17% की वृद्धि दर्ज की जाएगी 2030 तक? मक्का, गेहूं, बाजरा और दलहन। तो याद रखिए 27 का क्या होगा? गेहूं, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, आत्मनिर्भर भारत के समर्थन में किस कंपनी ने भारत सरकार के राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के लिए साझेदारी की? बताइए आत्मनिर्भर भारत के लिए कौन सी कंपनी है जो भारत सरकार के राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के लिए साझेदारी की है? अमेजन, स्नैपडील, फ्लिपकार्ट और मिंत्रा। ट्वेंटी एट का सही जवाब क्या होगा? फ्लिपकार्ट। क्या होगा? फ्लिपकार्ट। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? बताइए थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? हॉकी, फुटबॉल, बैडमिंटन और बास्केटबॉल। ट्वेंटी नाइन का बताइए क्या सही जवाब होगा? याद रखना बैडमिंटन ही। थॉमस कप जो है ना बैडमिंटन खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन क्या है? होप मिशन टू मार्स किस देश का पहला मंगल मिशन है? बताइए होप मिशन टू मार्स किस देश का पहला मिशन है? चीन, इजराइल, दक्षिण कोरिया और यूएई। तीस का सही जवाब बताइए क्या होगा? याद रखना होप मिशन टू मार्स जो है ना यूएई देश का पहला मंगल मिशन है। अगला क्वेश्चन क्या है? विश्व का सर्वाधिक घनी आबादी वाला प्रदेश कौन है? बताइए विश्व का सर्वाधिक घनी आबादी वाला प्रदेश कौन सा है? दक्षिण पूर्वी एशिया, दक्षिण पश्चिमी एशिया, पश्चिम यूरोप, लैटिन अमेरिका। तो याद रखिएगा दक्षिण पूर्वी एशिया जो है ना विश्व का सर्वाधिक घनी आबादी वाला प्रदेश है। अगला क्वेश्चन क्या है? भारतीय वन सर्वेक्षण फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताइए। दिल्ली, शिमला, देहरादून और श्रीनगर। याद रखना फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय जो है ना देहरादून में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है? जब पवन पृथ्वी के घूर्णन के कारण अपनी दिशा बदल लेती है तो निम्नलिखित में से इसे किस नाम से पुकारते हैं? बताइए। जब पवन पृथ्वी के घूर्णन के कारण अपनी दिशा बदल लेती है तो निम्नलिखित में से इसे किस नाम से पुकारते हैं? पोलर विंड्स जिसको हम लोग ध्रुवीय पवन बोलते हैं, जियोट्रोपिक विंड्स जिसको भूविक्षेपी पवन बोलते हैं, ट्रेड विंड्स जिसको व्यापारिक पवन बोलते हैं और वेस्टर्लाइज जिसको पछुआ पवन बोलते हैं। तो बताइए तैंतीस का सही जवाब क्या होगा? तो याद रखना भूविक्षेपीय जिसको जियोट्रोपिक विंड्स बोलते हैं। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है? भूमध्य रेखा पर एक परसेंट सॉरी एक डिग्री अक्षांश की दूरी कितना होती है? बताइए भूमध्य रेखा पर एक डिग्री अक्षा, अक्षांश की दूरी कितना होती है? बताइए अक्षांश की दूरी कितना होती है? तो याद रखना कितना होती है? एक सौ ग्यारह किलोमीटर। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक लेखक कौन है? बताइए प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक कौन है?
Gunnar Myrdal, Amartya Sen, B S Minhas, Davis Ricardo. तो थर्टी फाइव का आप लोग सही जवाब बताइए क्या होगा। याद रखना B S Minhas, option number इसका सी जवाब हो, सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, विश्व बैंक जिसे अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक भी कहते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ है? बताइए विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो याद रखना कि विश्व बैंक पहला क्या है ऑप्शन, न्यूयॉर्क में, पेरिस में, जिनेवा में, वाशिंगटन डीसी में। तो याद रखना इसका सही जवाब होगा विश्व बैंक का जो मुख्यालय है ना वाशिंगटन डीसी में स्थित है। तो पता चल गया कि कहाँ पे स्थित है, वाशिंगटन डीसी में स्थित है। और इसका जो अब देखिए विश्व बैंक का जो स्थापना हुआ था, याद रखना कि सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस में कितने न्यायाधीश होते हैं? बताइए अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस में कितने न्यायाधीश होते हैं? नौ, दस, ग्यारह और पंद्रह। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। याद रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस में पंद्रह न्यायाधीश होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये क्या है, गीत गोविंद के रचयिता कौन है? बताइए गीत गोविंद के रचयिता कौन है? कालिदास, बाणभट्ट, श्रीहर्ष, जयदेव। तो याद रखना कि <clears throat> गीत गोविंद के रचयिता जो है ना जयदेव है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। चलिए अगला क्वेश्चन चलते क्या है, खजुराहो के मंदिर किस वंश के राजाओं ने बनवाए थे? बताइए खजुराहो के मंदिर किस वंश के राजाओं ने बनवाए थे? परमार, चालुक्य, चोल, चंदेल। तो थर्टी नाइन का बताइए क्या सही जवाब होगा। याद रखना चंदेल जो है ना, चंदेल वंश के द्वारा के राजाओं के द्वारा खजुराहो का मंदिर बनाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, शतरंज में पहली भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? बताइए शतरंज में पहली भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? एस विजयलक्ष्मी, कुटिका नादिश, हम्पी कोनेरू और पद्मिनी राउत। तो चालीस का सही जवाब क्या होगा? याद रखना एस विजयलक्ष्मी जो है ना शतरंज की पहली भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर जीती है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, सूफी संप्रदाय का उद्भव हुआ था। बताइए सूफी संप्रदाय का उद्भव कहाँ हुआ था? हिंदुत्व से, सिखों से, इस्लाम से और बौद्ध से। तो याद रखना ये सूफी संप्रदाय का उद्भव जो है ना इस्लाम से हुआ था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता है। बताइए आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता है। बढ़ती व्यक्ति निम्न आय, निम्न मृत्यु दर, उच्च निरक्षता, उपयुक्त सभी। तो बयालीस का क्या होगा? ये तीनों जो है ना हम लोग को क्या होता है जिससे आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश का विशेषता कहलाती है। तो क्या होगा इसका सही जवाब? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी मेरा सही जवाब है। अगला क्वेश्चन क्या है? वासंदा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? बताइए, वासंदा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? असम, गुजरात, पंजाब, उत्तराखंड। बताइए तैंतालीस का सही जवाब क्या होगा? याद रखना है कि वासंदा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। इसमें तीन चार पॉइंट्स और याद रखिएगा, जैसे दुधवा नेशनल पार्क आपको पूछ दे कि दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, तो याद रखिए दुधवा नेशनल पार्क जो है ना उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसी तरह से बोलेगा गिर नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है, तो ये भी याद रखिए कहाँ पर स्थित है, गुजरात में स्थित है। और भद्रा अभ्यारण्य कहाँ पे है? कर्नाटक में है। और सोमेश्वर अभ्यारण्य भी कर्नाटक में है। और बेरी बिली अभ्यारण्य महाराष्ट्र में है। और अबोहर अभ्यारण्य कहाँ पे है? पंजाब में। ये पॉइंट्स आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, किस देश का झंडा दोहरे त्रिभुज के रूप में? बताइए कौन सा ऐसा देश है जिसका झंडा दोहरे त्रिभुज के रूप में है? बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और क्यूबा। तो इसका सही जवाब होगा नेपाल। कहाँ है? नेपाल का जो है ना झंडा जो है ना दोहरे त्रिभुज का बना हुआ है। याद रखना अष्ट छाप की स्थापना किसके द्वारा हुई? बताइए अष्ट छाप की स्थापना किसके द्वारा हुई? आचार्य विठ्ठलनाथ, गुरु नानक, सूरदास और कृष्णदास। तो 45 का बताइए क्या होगा? याद रखना अष्ट छाप जो है ना किसके द्वारा स्थापना हुआ था? आचार्य विठ्ठलनाथ के द्वारा। अगला क्वेश्चन क्या है, बिहार से उड़ीसा और झारखंड कब अलग हुआ था? बताना है कि बिहार से उड़ीसा और झारखंड कब अलग हुआ था। तो याद रखना कि अलग क्या हुआ था, उड़ीसा जो है ना आप लोगों को कब अलग हुआ था? बिहार और उड़ीसा। तो याद रखें 1936 में क्या हुआ, उड़ीसा अलग हुआ था। और 2000 ईस्वी में क्या हुआ था आप लोगों को, झारखंड अलग हुआ था। क्या होगा? ऑप्शन नंबर इसका सी सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, कह रहा है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता बाबू कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ? बताना है कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति का नेता बाबू कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ? दस अप्रैल अठारह सौ अंठावन, सत्रह जून अठारह सौ अंठावन, छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन और बीस जून अठारह सौ अंठावन। तो फोर्टी सेवन का सही जवाब क्या होगा? याद रखना छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को बिहार के जो अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारी जो थे बाबू कुंवर सिंह का देहांत हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? बताइए बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? गया, पटना, आरा, छापरा।
तो याद रखना कि वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र जो था ना पटना था। कहाँ था? पटना था। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में से एक है? बताना है कि निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में से एक? मीराबाई, कालिदास, त्यागराज, अन्नमयी। तो उनचास का सही जवाब क्या होगा? याद रखना कौन है? त्या, त्यागराज। कौन है? त्यागराज। चलिए लास्ट क्वेश्चन क्या है, बिहार राज्य के किस जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? बताना है कि बिहार राज्य के किस जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है। तो याद रखना कि ऑप्शन क्या है, बेगूसराय, शिवहर, गोपालगंज और रोहतास। याद रखना शिवहर जिला। कौन होगा? शिवहर जिला, जिसका जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है। और याद रखना 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार के शिवहर जिले का जनसंख्या घनत्व 1880 व्यक्ति प्रति किलोमीटर है। याद रखना कितना? 1880 व्यक्ति प्रति किलोमीटर है। और याद रखना कि इसमें एक पॉइंट और याद रखना, सबसे न्यूनतम जो है ना जनसंख्या घनत्व कहाँ है? कैमूर है। कहाँ है? आप लोग को कैमूर है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। कहाँ है? जहाँ पे 488 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। एक पॉइंट और याद रखिएगा बिहार के बारे में, कुल जनसंख्या क्रम से जो है ना बिहार भारत में तीसरे स्थान पे आते हैं। कितने स्थान पे आते हैं? तीसरे स्थान पे आते हैं। तो आज का प्रैक्टिस सेट यहीं पे समाप्त होता है। टोटल मैं आप लोगों को जीएस जो 50 क्वेश्चन का है उसमें आप लोगों को करा रहा हूँ, और 50 क्वेश्चन क्या है मैथ है और 50 क्वेश्चन रीजनिंग है। तो आप लोग अगर बोलिएगा, कमेंट कीजिएगा सर रीजनिंग का भी हम लोगों को 50 क्वेश्चन करवाइए और आप लोग उसका जवाब दीजिएगा, तो मैं रीजनिंग का भी आप लोग को 50 क्वेश्चन करवाऊंगा। तो thank you guys for watching this video. अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और Subscribe जरूर कीजिएगा।